दोस्तों नमस्कार, मैं हूं डॉक्टर CB Singh. और दोस्तों जैसे कि हम जानते हैं कि हम लोग इस चैनल पे बहुत सारी जो किसानों से संबंधित, डेरी फार्मिंग से संबंधित बहुत सारी जानकारी आप लोगों के साथ शेयर करते हैं। तो आज मैं कुछ ऐसी ही एक बहुत बड़ी गलती जो हम जाने अनजाने में कर जाते हैं और जिसका बहुत बड़ा खामियाजा हमें हमारे किसान भाइयों को भुगतना पड़ता है। तो दोस्तों वो कौन सी एक गलती है जो हमारे डेयरी फार्म को नुकसान में लेके चली जाती है, आज मैं उसी एक बात के ऊपर अपनी ये वीडियो बना रहा हूँ। दोस्तों हर एक किसान का या जो डेयरी फार्मर है उसका एक सपना होता है कि मेरा पशु हमेशा स्वस्थ रहे और ज़्यादा से ज़्यादा दूध का उत्पादन मुझे मिले। लेकिन इसमें क्या होता है, जो दूध के पीछे जो भागने की जो होड़ है उसमें कहीं ना कहीं एक माइंडसेट बन जाता है कि जब तक एनिमल से हमें दूध मिलता है या वो पशु दूध दे रहा होता है तब तक हम लोग उसकी बहुत ज़्यादा देखरेख करते हैं, उसका अच्छे से ध्यान रखते हैं, उसकी खिलाई पिलाई करते हैं, उसको आहार या बहुत सारी चीज़ें हम उसको देते हैं। और कई बार तो ऐसा होता है, कई सारे किसान वो दूध बढ़ाने के चक्कर में कई बार ऐसा होता है कि जो उसको खर्च नहीं करना होता वह भी उसके ऊपर खर्चा कर देता है। लेकिन प्रॉब्लम कहाँ आती है, ये जो माइंडसेट है कि जब तक पशु दूध दे रहा है तब तक हम उसकी बहुत ज़्यादा उसकी ओर ध्यान देते हैं, लेकिन जब वो दूध नहीं देता या जिस समय वह ड्राई होता है उस समय हम लोग उससे ध्यान हटा लेते हैं, स्पेशली ड्राई पीरियड के टाइम। ड्राई पीरियड यानी कि पार्चुरेशन या उसकी जो जनने के पहले या उसके ब्याने के पहले जो 2-3 महीने का जो टाइम होता है जब वह दूध नहीं दे रहा होता, तब हम उससे ध्यान हटा लेते हैं या उसको केवल हम भूसे के ऊपर कोशिश करते हैं कि यह सर्वाइव कर जाए, क्योंकि दूध नहीं मिल रहा, वहाँ से मुनाफा नहीं हो रहा, तो हमारा माइंडसेट हो जाता है कि इसलिए हम उस पर ज़्यादा खर्च नहीं करेंगे। लेकिन यह सोच बहुत खतरनाक हो सकती है। एक्चुअली होता क्या है कि जो ड्राई पीरियड है वो प्रकृति ने इसीलिए बनाया है कि वो एनिमल को फिर से रिपेयर कर सके, फिर से तैयार कर सके आने वाले लैक्टेशन पीरियड के लिए। और जब हम उस ड्राई पीरियड में उसको न्यूट्रिएंट्स की कमी रखते हैं तो आने वाले टाइम में फिर हमें सबसे पहले जो देखने को मिलता है वो आपको रिटेंशन ऑफ प्लेसेंटा, जर अटक गई, या फिर मिल्क फीवर है हमें देखने मिलता है, या फिर बाद में पता चला कि वो एनिमल जो हीट में आना चाहिए 60 डेज़ के बाद, वो पार्चुरेशन के बाद मतलब ब्याने के बाद 60 डेज़ के या 90 डेज़ के अंदर उसको हीट पे आ जाना चाहिए, तो वो हीट पे नहीं आता, या फिर हीट पे आ रहा तो वो कंसीव नहीं करता या बार बार रिपीट कर जाता है। तो ये इस टाइप की प्रॉब्लम्स आती है। तो मैं जो गलती के बारे में जो बता रहा हूँ वो सबसे जो बड़ी गलती वो ड्राई पीरियड के टाइम जो होती है, वो गलती आपको आने वाले टाइम में बहुत ज़्यादा नुकसान में लेके चली जाती है। अब हम इस चीज़ को समझते हैं एक्चुअली क्यों इंपॉर्टेंट है ड्राई पीरियड के टाइम उस पर ज़्यादा फोकस करना।
वो इसलिए इम्पोर्टेंट है कि आप अगर देखें गाय में करीब करीब जो गर्भधारण काल होता है, जो उसका गेस्टेशन पीरियड होता है, वो 9 महीने 9 दिन के आसपास होता है और भैंस में वो करीब करीब 10 महीने के आसपास होता है। तो इस ड्यूरेशन में क्योंकि वो एनिमल दूध भी दे रहा होता है और 6-7 महीने वो दूध देने के बाद जब वो ड्राई हो जाता है, जब वो जैसे जैसे नज़दीक पहुंचता है अपने टाइम पीरियड के पास, ब्याने के पास, जनने के पास, तो क्या होता है कि वो 2 महीने पहले वो ड्राई हो जाता है, या हम ड्राई उसको कर लेते हैं ताकि वो अपने लिए थोड़ा सा न्यूट्रिएंट्स को यूज़ कर पाए, तो वो ड्राई हो जाता है। और उस टाइम क्या होता है कि जो फार्मर का एक माइंडसेट होता है कि अब एनिमल ड्राई हो गया, अब इससे मिल्क नहीं मिल रहा, तो हम उसको Pashu aahaar है या खली है या मिनरल मिक्सचर है या और भी चीज़ें उसको हम देना बंद कर देते हैं। अब आप एक चीज़ को समझिए, एक्चुअली वो ड्राई पीरियड का लॉजिक समझिए। जब उसके अंदर जब वो एनिमल जब गर्भ धारण करता है उस समय, क्योंकि वो दूध भी दे रहा होता है 6-7 महीने, तो उस टाइम उसके अंदर एक बच्चा भी पल रहा होता है, तो वो दूध का प्रोडक्शन साथ में बच्चा। अब लास्ट में क्या होता है, धीरे धीरे जब नज़दीक पहुंचता है वो ड्राई क्यों हो जाता है, क्योंकि उसका जो फीटस है अंदर, जो भ्रूण है, जो अंदर जो बच्चा जो पल रहा, उसकी जो ग्रोथ है वो कई गुना तेज हो जाती है लास्ट में। अब अगर ऐसे में आपने उसको सपोज आपने फीड नहीं दिया, मिनरल्स नहीं दिए या पोषक तत्वों में कोई कमी रखी, तो या भूसे पे रखा, मैं कई लोगों को देखता हूँ वो केवल उसको वीट स्ट्रॉ पे रखते हैं या भूसे पे ही रखते हैं। तो ये जो इस दौरान जब उसके अंदर जो बच्चा तेज़ी से ग्रो कर रहा है, तो माँ का हमेशा स्वभाव होता है कि वो खुद भूखी रह लेगी, लेकिन वो अपने बच्चे को कभी भी भूखा नहीं रहने देगी। तो उस टाइम में क्या होता है कि वो जो न्यूट्रिएंट्स आप जब उसको फीड में नहीं देंगे या फीड के रूप में नहीं देंगे, तो वो अपनी बॉडी से, अपने हड्डियों से, अपनी मांसपेशियों से वो न्यूट्रिएंट्स को मोबिलाइज करके अपने बच्चे को फीड कराती है। अब इसका नतीजा क्या होता है कि वो जो पार्चुरेशन के टाइम या बयानी के टाइम बच्चा तो स्वस्थ पैदा हो जाता है, लेकिन वो माँ कमज़ोर हो जाती है। अब उसके कारण क्या होता है कि आपका जो अच्छा खासा एनिमल वो जब कमज़ोर हो गया, तो सबसे पहला जो सिम्टम्स मैंने बताया था कि आरओपी, रिटेंशन ऑफ प्लेसेंटा, या वो पता चला हीट में नहीं आ रहा 6-6 महीने, साल साल भर। और स्पेशली ये गायों में तो ये बहुत ज़्यादा कॉमन चीज़ है कि वो हीट पे नहीं आ रहा। मैं कई फार्मर्स के जब विजिट करता हूँ तो पता चलता है कि उनके यहाँ अगर 10 गायें हैं उनमें से 3 ऐसी हैं जो हीट पे नहीं आई या वो रिपीट हो रही हैं। तो वो जो आप जो मुनाफा वहाँ जो 7 एनिमल से ले रहे थे वो 3 में आप खर्च कर रहे हैं। तो अल्टीमेटली होता क्या है कि वो धीरे धीरे करके जब वो गाय ख़राब होती है और अगर वो गर्मी पर नहीं आ रही है, अगर वो प्रेग्नेंट नहीं हो रही है, तो Dairy farming में उसकी उपयोगिता ना के बराबर हो जाती है।
तो इसमें होता क्या है कि आप धीरे धीरे करके नेगेटिव हो जाते हैं और नेगेटिव होने के बाद आप ये कहना स्टार्ट कर देते हैं कि Dairy farming में कोई फ़ायदा नहीं है। तो ये एक जो गलती है ना, अगर हम इसको सुधार लें, और सुधारने का सबसे बढ़िया तरीका ये है आप उसको कैलकुलेट करें कि ये जो बीमारियां हैं, जो हीट पे नहीं आना, एनी स्ट्रेस है या बार बार रिपीट होना है, इन पे आप बहुत ज़्यादा खर्चा करते हैं, तो उस खर्चे को बचाएं। साथ में कैसे हम इसको रोकथाम करें, तो वो ड्राई पीरियड जो है, जो 90 डेज़ का टाइम है, उसमें हमेशा याद रखें आप एक संतुलित Pashu aahaar, कैटल फीड या जो आप कैटल फीड के साथ खली भी दे सकते हैं, तो कम से कम 3 से 4 किलो, वो डिपेंड करता है, 2 से 3 भी हो सकता है, 3 से 4 भी हो सकता है, डिपेंड करता है कि आपका एनिमल में कितना पोटेंशियल है, उसका बॉडी वेट कितना है, उस हिसाब से उसको अवश्य दें, क्योंकि वो संतुलित होता है, उसमें प्रोटीन भी है, एनर्जी भी मिलेगी। लेकिन कई लोग बोलते हैं सर उससे दूध जो अगर हम कंटिन्यू रखते हैं फीड तो वो दूध, वो ड्राई पीरियड ड्राई नहीं हो पाता एनिमल, तो उस टाइम पर रोकें आप जब ड्राई करते हैं, लेकिन फिर से स्टार्ट कर दें उस फीड को। तो जो ड्राई पीरियड के टाइम में आप, मैंने बोला 2 से 3 किलो या 3 से 4 kilo depending upon body weight, वो फीड जरूर दें। और साथ में ग्रीन फॉडर, ग्रीन फॉडर आप क्या हो रहा है कि मैं बोल रहा हूँ कि कई लोग अभी भूसा या जो वीट स्ट्रॉ है उसको खिलाते हैं, तो उस टाइम में भूसे की क्वांटिटी कम कर दें और धीरे धीरे करके ग्रीन फॉडर की तरफ जाएं, क्योंकि ग्रीन फॉडर में नेचुरली विटामिन्स और मिनरल्स होते हैं और एनिमल बड़े उससे खाता है, तो वो ग्रीन फॉडर बहुत इंपॉर्टेंट है। ग्रीन फॉडर नहीं है तो आप साइलेज का यूज़ कर सकते हैं। और साथ में सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है 100 grams of good quality mineral mixture, बहुत अच्छी क्वालिटी का मिनरल मिक्सचर आप उसको दें, क्योंकि मिनरल मिक्सचर जो है जिसमें कैल्शियम है, फास्फोरस है, जिंक, कोबाल्ट, कॉपर जैसे जो इम्पोर्टेंट मिनरल्स हैं, वो उसके पूरे प्रजनन तंत्र को स्वस्थ रखेगा। उस टाइम पे जो उसकी जो बच्चेदानी में जो मोबिलिटी होनी चाहिए, जो उसके अंदर जो ताकत होनी चाहिए, जो अगर हम देखते हैं अगर मिनरल्स की कमी होती है, फास्फोरस या कैल्शियम, उस टाइम पे जो कमी होती है तो हम देखते हैं कि मिल्क फीवर हो गया या प्रोलैप्स हो गया। तो उन चीज़ों से बचाने के लिए उसको एक अच्छी क्वालिटी का मिनरल मिक्सचर बहुत इंपॉर्टेंट है। ये आजकल सभी जो मिल्क कोऑपरेटिव्स की जो हमारी जो DCS हैं, जो समितियां हैं जो गांव लेवल पे, वहाँ भी अवेलेबल होता है। तो आप पहले इसको धीरे से इस चीज़ को समझें और जो कुछ भी आप यहाँ पे जो खर्च कर रहे हैं और उस खर्चे को अगर आप कैलकुलेट करेंगे तो जो खर्चा आप बाद में आप एनिमल को ख़राब करने के बाद जो डॉक्टर को जो पैसा दे रहे हैं या उसके ट्रीटमेंट पे जो खर्चा कर रहे हैं, और बहुत बड़ी रिस्क है, हो सकता है आपका एनिमल कभी हीट पे ना आए या हो सकता है हमेशा रिपीट करता रहे, तो उसको अगर आप बैलेंस करेंगे तो आपको पता चलेगा कि ये जो आपने पहले जो खर्च किया है ये उसकी तुलना में बहुत कम था। और एक और मैं इंपॉर्टेंट पॉइंट बोलूँगा कि ड्राई एनिमल को हम क्या होता है जो मिल्क जब एनिमल स्टार्ट करता है और तो उस टाइम पे हम उसको फीड वगैरह सारी चीज़ें देते हैं, साथ में उसको लिक्विड कैल्शियम भी देते हैं। कोई बात नहीं, उस टाइम आप दे रहे हैं कोई बात नहीं, लेकिन ड्राई पीरियड में आप जब वो जैसे ही ब्याने के टाइम उसका आता है या वो जनने का टाइम आता है या पार्चुरेशन का टाइम आता है, तो उस पार्चुरेशन के 15 से 20 दिन पहले आप वो लिक्विड कैल्शियम बंद कर दें। एटलीस्ट लिक्विड कैल्शियम जरूर बंद कर दें। और क्या होगा कि जब जैसे एनिमल मिल्क में जाएगा पार्चुरेशन के बाद, तो एकदम से उसको कैल्शियम की ज़रूरत पड़ेगी, और कैल्शियम की जब ज़रूरत पड़ती है और अगर वो फीड में कम होगा या कहीं उसको आवश्यकता बहुत ज़्यादा पड़ेगी, तो ऐसी पोजीशन में क्या होता है, वो अपनी बॉडी से मोबिलाइज कर लेता है कैल्शियम को, मतलब बॉडी से उसकी आपूर्ति कर देता है। लेकिन अगर आप लिक्विड कैल्शियम देते रहेंगे देते रहेंगे तो क्या होगा, उसको उस टाइम में क्योंकि आप ऊपर से उसको कैल्शियम दे रहे थे तो उसकी जो बोन से मोबिलिटी नहीं हो पाई, एकदम से मोबिलाइज नहीं कर पाएगा जब उसको आवश्यकता होगी जनने के बाद, मिल्क प्रोडक्शन में आने के बाद, तो मिल्क फीवर होने के बहुत ज़्यादा चांसेस होते हैं। तो हमेशा उसके जनने के पहले 15-20 दिन पहले आप लिक्विड कैल्शियम ज़रूर से बंद कर दें, तो आप देखेंगे कि इसका आपको बहुत अच्छा परिणाम मिलेगा। और मैं आपको बता दूं, ये जो ड्राई पीरियड है ये ऊपर वाले ने डिसाइड किया है, नेचुरली ये प्राकृतिक है। वो जो 60 डेज़ हैं, 70 डेज़ हैं जो पार्चुरेशन के पहले, वो इसलिए दिया जाता है कि वो एनिमल तैयार हो सके, वो एनिमल अपने अडर को तैयार कर पाए, अपने जो मेमोरी ग्लैंड्स को प्रिपेयर कर पाए, रिपेयर कर पाए, और अपना जो सिस्टम है पूरा का पूरा उसको फिर से तैयार कर पाए अगले परफॉर्मेंस के लिए, आगे आने वाले टाइम में आपको मिल्क देने के लिए, आने वाले टाइम में हीट पे आने के लिए और आगे फिर से प्रेग्नेंट होने के लिए। तो दोस्तों, मुझे उम्मीद है कि आपको ये इन्फॉर्मेशन बहुत ज़्यादा उपयोगी होगी, पसंद होगी। हम इसी तरीके से साइंटिफिक इन्फॉर्मेशन, वैज्ञानिक जो तरीके हैं वो आपसे शेयर करते रहेंगे। और आप कौन से सब्जेक्ट पे आप वीडियो चाहते हैं मुझसे, तो उसको आपने इस कमेंट बॉक्स में जाके ज़रूर टाइप करें, ताकि हम लोग आपकी प्रॉब्लम्स को समझ पाएँ और उसका कुछ ना कुछ सॉल्यूशन निकाल पाएँ। दोस्तों, हम सब मिलके इस डेयरी बिजनेस को आगे बढ़ाएंगे। और मैं आपसे फिर बोल रहा हूँ, एक लक्ष्य निर्धारित करें और उसमें धीरे धीरे से कदम आगे बढ़ाते रहें, डटे रहें, सफलता आपको ज़रूर मिलेगी। दोस्तों, सब्सक्राइब करना ना भूलें और यूं ही हमारे साथ बने रहें। Thank you very much.